By many a happy accident, ये आत्मकथा है। देश के उपराष्ट्रपति रहे और राज्यसभा के सभापति hamid ansari इस वक्त मेरे साथ जुड़ चुके हैं। इसमें जो किताब में लिखा गया, जो मैंने पढ़ा, उसमें लिखा गया कि प्रधानमंत्री आपके ऑफिस में आए, उन्होंने कहा कि there are expectations of high responsibilities for you but you are not helping me. प्रधानमंत्री ने कहा कि आप उनकी मदद नहीं कर रहे हैं।
देखिए, एक
Why are bills not being passed in the din, मतलब प्रोसीजर को फॉलो करने से रोकने के लिए क्या प्रधानमंत्री ने आप पर दबाव बनाया कि शोरगुल में, हंगामे में बिल पास करिए?
नहीं, मैं इसको दबाव नहीं कहता हूँ, इसलिए कि प्रधानमंत्री जी से, मोदी जी से इंडिविजुअली मेरे बड़े अच्छे संबंध रहे, जब वो चीफ मिनिस्टर थे तब भी।
लेकिन ये चीज उनको असहज कर सकती है।
अब हो सकता है उनका पॉइंट ऑफ व्यू दूसरा हो, समझे आप? देखिए, कोई ज़रूरी नहीं है कि हर बात में हम और आप सहमत हों, ठीक है।
ठीक बात है।
तो आपका पॉइंट ऑफ व्यू ये है, आपके एंगल से वो पॉइंट ऑफ व्यू हो सकता है सही हो, मैं नहीं जानता। मेरे एंगल से मेरा क्या काम था राज्यसभा में? मैं हॉकी मैच में रेफरी था, समझे साहब, बहुत करीब से खेल देखता था, समझे, मुंह में एक सीटी लगाए रखता था, जेब में रूल बुक रखता था, हैं, और येलो कार्ड भी रखता था, रेड कार्ड भी रखता था।
जी।
अगर खेल ठीक हो रहा है तो सीटी की ज़रूरत नहीं है, अगर फाउल होता है तो सीटी बजानी पड़ती है। तो चेयर का काम, कोई भी चेयर हो, भाई क्यों कहा मुझे नहीं मालूम, मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूं आपको कि पॉइंट ऑफ व्यू क्या होता है, समझे?
तो ये क्यों कहा प्रधानमंत्री ने आप? नहीं, अगर प्रधानमंत्री, आपने अपनी किताब में लिखा है, मैं कहीं और से नहीं पढ़ रहा, आप कह रहे हैं कि प्रधानमंत्री ने कहा कि शोर शराबे हंगामे में बिल पास क्यों नहीं हो रहे?
हाँ, लिखा है कि इसलिए देखिए, शायद उनके पार्टी के लोगों ने उनको नहीं बताया हो, इसलिए कि उनसे पहले की बात है कि ये एग्रीमेंट हो गया था यूपीए के ज़माने में कि डिन में बिल नहीं पास होता था अगर कंसेंसस नहीं है तो
अच्छा, दिन में मतलब कोई बिल नहीं हुआ, शोर शराबे हंगामे में कोई बिल पास नहीं हुआ,
नहीं होता हुआ, इसलिए ये एग्रीमेंट हो गया था, ये रूल मैंने बनाया था।
ठीक है,
और जब Jaitley ji was leader of opposition 2007 के बाद, उसमें डेट मुझे ठीक है ना, 7 और 12 के बीच में ये रूल बना था और जेटली जी ने welcome किया था, सरकार खुश नहीं थी, इसलिए कि सरकार का पॉइंट वही होता है।
2007 में, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक। कि बिल्स को बुलडोज करना चाह रही थी सरकार,
बुलडोज लफ्ज जरा सख्त है, सख्त है, समझे, जितने जल्दी से जल्दी हो सके।
थोड़े ज्यादा है, लेकिन पार्लियामेंट्री प्रोसीजर को फॉलो नहीं, ये कह सकता हूं
हाँ, जरा सा शॉर्टकट करने के मोस्ट
क्योंकि मेरे पास एक फिगर्स थी hamid ansari, अगर मैं आपसे शेयर कर पाऊं। इसमें बताया गया कि 2007 से 2014 के बीच, बल्कि आप 17 तक, 17 बिल 14 मिनट से कम समय में पास हुए, 13 बिल 4 मिनट में पास हुए और 1 मिनट में भी, 1 मिनट से भी कम समय में कई बिल इस तरह के पास हुए हैं, 2 मिनट वाले भी हैं, और ये सब आपके कार्यकाल में भी हैं सर।
हो सकता है ना, हुए होंगे, मुझे नहीं याद है, मेरे प्रोसीडिंग्स देखूंगा तो बता दूंगा आपको।
नहीं तो हंगामे में बिल पास हुए
देखिए, हंगामे में बिल पास कैसे हुए, अगर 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 गलत हुआ तो गलत हुआ, मैं बहुत दोषी हूँ, बात खत्म हो गई।
2-2 मिनट में, 4-4 मिनट में।
मैं ये तो नहीं कह सकता हूँ कि मेरे ज़माने में जो हुआ वो सही हुआ और दूसरे के ज़माने में नहीं हुआ।
अच्छा, तो हो
That is not the issue.
नहीं तो नहीं, मैं समझा नहीं। तो फिर ये आपने जो किताब में लिखा कि प्रधानमंत्री ने ऐसा आपको कहा, तो आप खुद कह रहे हैं कि हाँ मेरे कार्यकाल में भी ऐसी चीजें हुई।
उसके आगे मैं क्या कह रहा हूँ, आगे पढ़िए।
जी जी जी, उसमें लिखा हुआ है, काफी कुछ है कि leader of opposition Arun Jaitley, इन सब ने मेरे काम की तारीफ की थी, मैंने एक रूल बनाया था, वो सारी चीजें हैं।
अच्छा, उसके बाबा, मैं मेरी इशू is not किसने तारीफ की किसने नहीं की, वो बात खत्म हो गई।
जी जी,
This rule was developed why? So that there is no complaint or no occasion for complaint. After all, if I have the numbers, आप वोटिंग करा लीजिए। If I have difficulty putting it across, then I adjourn the house. That's all. That is the power of the chair. Adjourn till you develop a consensus. So what is so strange about it?
तो बिना कंसेंसस के हंगामे में बिल पास हुए इससे पहले भी?
हुए होंगे, मुझे याद नहीं। I don't claim.
अच्छा, हो सकता है आपके कार्यकाल में भी हुए होंगे,
हुए होंगे, मैं ये नहीं कहता हूँ।
जैसे आंध्र प्रदेश रीऑर्गेनाइजेशन बिल से लेकर ऐसे कई बिल्स हैं, मेरे पास पूरी लिस्ट है।
वो मुझे, मेरे पास ये लिस्ट नहीं है, कॉपी दे दीजिए भाई इनको, मैं भी चेक कर लूंगा।
जी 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 जी, अच्छा ठीक है।
ले लीजिए, लीजिए अनिल जी, कॉपी ले लीजिए।
नहीं नहीं, हाँ कई तरह के बिल्स हैं, आप कहें तो मैं पढ़ देता हूँ।
नहीं नहीं, मत पढ़िए, मेरी मेरी मेमोरी इतनी नहीं है।
क्लिनिकल एस्टेब्लिशमेंट बिल, national cap, जी जी जी, नहीं बस मेरा, मैं आगे बढ़ रहा हूँ, बस मेरा बताने का, नहीं नहीं hamid ansari जी, बस मेरा बताने का ये मकसद था, जो आपने कहा कि शोरगुल या हंगामे के बीच बिल इस तरह से पास करना संसदीय परंपरा के हिसाब से ठीक नहीं है, के खिलाफ है, बट आपने खुद ऐसे बिल कैसे कई पास हुए हैं आपसे।
ये तो ये सेक्रेटेरिएट ने रिसर्च करके दिया है। खिलाफ हुए होंगे, मैं नहीं जानता,
आपकी किताब में कुछ अंश जो मेरे को समझ में आए, आपने इसमें एक सेकुलरिज्म को लेकर मेरे को बड़ा इंटरेस्टिंग लगा। आपने लिखा the term secularism itself has almost disappeared from the government's official vocabulary. आपको ऐसा क्यों लगता है कि सेकुलरिज्म जो है, नहीं आपने अगर लिखा है गवर्नमेंट वोकेबलरी में नहीं है।
मुझे नहीं मालूम ये उनका तो मैंने लिखा है because as a citizen I look at it, I find that something which was very much A part of our vocabulary, public and political, doesn't seem to be. आप अभी अगर मैं रिसर्च करूं तो मैं आपको बता दूंगा कितनी बार ये शब्द इस्तेमाल हुआ है, कितनी बार नहीं इस्तेमाल हुआ।
सेकुलरिज्म का मतलब आप क्या आप समझाना चाहते हैं?
ये that's not,
मतलब ऐसा नहीं है कि सर जैसे आपने कहा कि सेकुलरिज्म गवर्नमेंट की वोकेबलरी में अब नहीं रह गया है, तो मैं ये आपसे पूछ रहा हूं, मतलब ऐसा नहीं था सेकुलरिज्म जैसे वन साइडेड था, धर्मनिरपेक्षता जैसे वन साइडेड था। अभी हाल के कुछ एग्जाम्पल्स हैं, अभी तांडव को लेकर क्या कुछ हुआ, तांडव में कैसे sentiments को हर्ट किया गया।
I am not commenting on those things.
नहीं, आप, मैं बस आपसे, अब अवेकनिंग नहीं है कि अब जो है सेकुलरिज्म वन साइडेड नहीं है।
देखिए,
सेकुलरिज्म को लेकर जैसे तांडव में हुआ, सुप्रीम कोर्ट ने कहा आप ऐसे सेंटिमेंट हर्ट नहीं कर सकते।
बिल्कुल सही कहा, मुझे नहीं मालूम है क्या हुआ,
मुनव्वर फारूकी को लेकर भी ऐसे जो मजाक उड़ाया गया, जी मैं आपको बता रहा हूं, मध्य प्रदेश हाई कोर्ट की तरफ से कहा गया कि तो, और ऐसे कई एग्जाम्पल्स हैं।
ठीक है।
अब चीजें बदल रही हैं, अवेकनिंग है, पहले वन साइडेड था शायद सर।
अब आप सुनिए, ये आपका व्यू है, I respect your view as a citizen, समझे साहब।
जी
But the crucial point is, if you had read my book carefully, you would have seen that most of my this thing on the subject, commentary on the subject, emanates from the Bommai judgment. Bommai judgment is a Supreme Court judgment. हाँ?
ऐसा वो भाई जी,
उसको देख लीजिए, मैंने उसके आगे कुछ नहीं कहा है। I have not written something which is other than a, it's not my invention, it's a Supreme Court ruling. I have also said that what went wrong beyond that. समझे? For example, an otherwise very eminent judge said about a particular religion that it is a way of life.
Yes,
My question is, which religion is not a way of life?
1995 Supreme Court judgment, yes you right.
Which religion is not a way of life? बताइए मुझे। Is Judaism not a way of life? Is Islam not a way of life? Is Christianity not a way of life? Is Buddhism not a way of life? So, you know, after all, judges are very eminent people, but they are not infallible.
मैं बस समझना चाह रहा था, धर्मनिरपेक्षता मतलब एक माइनॉरिटी की अपीजमेंट तो नहीं होती ना धर्मनिरपेक्षता सर,
We बाबा, अपीजमेंट का क्या मतलब है?
तुष्टिकरण।
तुष्टिकरण जो हो, अपीजमेंट हो, आप डिक्शनरी में 10 मेंबर आंसर्स और निकाल लेंगे।
जी
Appeasement means you are doing something over and above what is required, isn't it? Whatever the dictionary says, I don't know. But that is what dictionary will tell you, isn't it? So what is the What is the context in which it is being said it is appeasement?
तो अभी वो चीजें नहीं है, वैसा सेकुलरिज्म अभी, वो धर्मनिरपेक्षता, वो चीजें नहीं है अभी।
मालूम नहीं, I am out of government, I don't know. I don't see it in public view, that's all.
In public view लोगों के हिसाब से वो चीजें नहीं है, नहीं है।
नहीं है, लगती नहीं है, मुझे नहीं मालूम। I can't claim total knowledge of what all that is happening in public sphere. I lead a very quiet retired life.
या आपको कुछ लोगों ने बताया ये?
भाई मैं अखबार पढ़ता हूँ, इसके आगे कुछ नहीं पढ़ता हूँ।
क्या आपने ऐसा पढ़ा जो आपको लगा कि सेकुलरिज्म अब नहीं है
नहीं, I am not discussing shortages of secularism and all. I only said it does not figure in government vocabulary
in government vocabulary? तो आपको ऐसा क्यों महसूस होता है?
because it doesn't figure.
कोई रीजन, इस दो रीजन, एक रीजन किसी ने आपको बताया होगा, क्या बताया होगा?
Something which भाई 50 आदमी बताते हैं, 10 महीने में तो किसी ने नहीं बताया, इसलिए कि किसी से मुलाकात नहीं होती है, मगर बताते तो हैं।
तो लोगों ने जो बताया उसके हिसाब से आप कह रहे हैं, आपका पर्सनल इसमें कुछ नहीं है।
पर्सनल क्या है, 10 months I have been locked up in this house.
नहीं, अगर आप कह रहे हैं कि सेकुलरिज्म अब उस तरह से नहीं है,
देखो सेकुलरिज्म कोई लड्डू नहीं है कि वो आप मिल जाए तो खा लूं। These are certain perceptions and practices.
14 से पहले था secularism
Insufficiently.
था,
Such a report exposed the situation on the ground. Sachar made certain specific recommendations. The Manmohan Singh government accepted some or all of those recommendations. They were to be implemented. It is our normal practice that what is accepted by the central government, not everything is implemented by the central government. It is implementation is at the level of states. Okay?
तो ऐसा नहीं है कि मुस्लिम की अपीजमेंट ही सेकुलरिज्म है, वो नहीं है।
पर
या भाई होता तो ये भी था कि हिंदू टेररिज्म भी सेकुलरिज्म हो जाता था सर।
वो मुस्लिम भाई कहीं आज अमेरिका में डोमेस्टिक टेररिज्म का डेफिनेशन क्या है आज, after the White House was raided? So terrorism has no religious tag to it.
नहीं, जैसे पहले टैगिंग की गई ना, वो तो हिंदू आतंकवाद, वो सारी वो सेकुलरिज्म था, वो नहीं था।
भाई तो बिल्कुल नहीं, तो कोई आतंकवाद सेकुलरिज्म नहीं हो सकता है। It is normal practice, it's not deviation from practice.
Secularism को लेकर आपने लिखा कि गवर्नमेंट की वोकैबुलरी में सेकुलरिज्म नहीं है, तो सेकुलरिज्म को लेकर आपकी क्या स्टेटमेंट्स हैं, मैं उस पर सवाल आपसे पूछ सकता हूं।
बस मैंने आप फुटनोट तो देखिए, आपने footnote is part of the book, it's on the same page.
मैं आपसे एग्री कर रहा हूं सर, मगर मैं सवाल तो ये पूछ सकता हूं कि जब हिंदू टेररिज्म कहा जाता था तो सेकुलरिज्म था sir.
नहीं, आप सवाल पूछ सकते हैं। Where is the Hindu?
जब मनमोहन सिंह, जब हिंदू आतंकवाद कहा जाता था तब secularism था, वो secularism है।
तो who said, who's talk of Hindu terrorism?
सबने कहा, दिग्विजय सिंह से लेकर सुशील कुमार शिंदे से लेकर पूरी UPA सरकार में sir.
Am I responsible for Digvijay Singh?
यानी मैं आपसे पूछ रहा हूं, no no no, I am asking.
No, no, no. Listen, don't carry the debate in a contentious manner. If you want to discuss what is in the book, I will answer it.
नहीं sir, मैं
If you want to have a general discussion with me, you are welcome. Let all this disappear. We'll sit down, have a cup of tea and have a discussion. But don't try to attribute to me something which is said by A, B and C.
नहीं, मैं वो नहीं, हामिद अंसारी जी, पूरे सम्मान के साथ, बस आपने कहा सेकुलरिज्म अब नहीं नजर आ रहा है।
Footnote पढ़िए मेरे भाई, आप नहीं पढ़ रहे हैं फुटनोट।
सुनिए ना सर, सुनिए ना, तो ये सेकुलरिज्म तो 14 से पहले भी वो अपीजमेंट थी जो सेकुलरिज्म था। जब मनमोहन सिंह कहते हैं कि देश के संसाधनों पर पहला हक मुसलमानों का, वो सेकुलरिज्म है
मैंने कहा, कहीं कहा है ये? मनमोहन सिंह ने कहा है ना, तो आप मनमोहन सिंह से क्यों नहीं पूछते हैं?
जी, तो वो सेकुलरिज्म नहीं है ना।
आप मनमोहन सिंह से क्यों नहीं पूछते हैं, मुझसे क्यों पूछ रहे हैं?
मैं आपका इंटरव्यू ले रहा हूं सर, मनमोहन सिंह का लूंगा, उनसे भी पूछूंगा मैं ये, मैं आपसे,
मैं उनका कोई ठेकेदार हूं? नहीं, तो आप पूछिए उनसे। जो सवाल मनमोहन सिंह से पूछना था तो मुझसे क्यों, मुझसे पूछिए।
ठीक है, मैं आज जो आपने कहा मैं उस पर पूछता हूं सर। जी बिल्कुल।
Why have you come with a mindset that everybody's sins are to be loaded on what I have said in the book?
नहीं सर, जो आपने कहा मैं उसी से पूछता हूं।
No, I don't like this.
नहीं, मैं जो आपने कहा मैं वो पूछता हूं ना हामिद अंसारी जी। वो उसका जिक्र आपने भी किया कि आपके कार्यकाल के आखिरी 2 हफ्तों में कई इस तरह की स्टेटमेंट्स रही जिस वजह से थोड़े विवाद हुए, आप जानते हैं, वो चाहे एक दिन पहले इंटरव्यू हो या नेशनल लॉ स्कूल बेंगलुरु में जो आपने कहा था कि मुस्लिमों में बेचैनी और असुरक्षा की भावना है, वो अभी भी है सर या आप चीजें थोड़ी बेहतर हुई हैं?
According to my reading of the media, because I do nothing more now, it is there very much so.
ji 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 ji,
जब पब्लिक लिंचिंग होती है तो उसका क्या होता है?
अभी भी है। लिंचिंग मतलब लिंचिंग का तो धर्म नहीं होता ना सर।
लिंचिंग होती है with a certain this thing. Don't try to be innocent that you do not understand what lynching means.
नहीं, तो lynching का नहीं सर, लिंचिंग तो हिंदुओं की भी होती है।
आप मुझे बताइए ना।
नहीं, लिंचिंग तो मैं आपको अभी त्रिलोचन महतो, धर्मराज हजरा, दुलाल कुमार, मैं 10 नाम गिना सकता हूं, हिंदुओं की लिंचिंग हुई है।
तो you are very well versed in it, well and good. As a good media person, you're being well versed on these matters is good.
ji ji, तो आपको ऐसा क्यों लगता है सर कि मुसलमानों में बेचैनी और असुरक्षा की भावना है?
भाई मैं बता,
ये पहले का स्टेटमेंट था, मुझे लगा शायद अब आपके विचार थोड़े बदले हों। आप कह रहे हैं अभी भी ये चीज है, कोई रीजन, कोई एक वजह की इस वजह से?
बिल्कुल है। अरे जब लोग बंद हो रहे हैं, मैं एक स्टेट के मतलब सुनता हूँ ज़रा ज़्यादा यूपी में, तो क्या है वो किस वजह से हो रहा है मुझे नहीं मालूम है, मगर जिस तरह से यूपी में लोग बंद हो रहे हैं
अच्छा, किस वजह से? क्या एक धर्म के लोगों को बंद किया जा रहा है?
जी,
कहां पे, कौन सा कंटेक्स्ट, किस मामले में आप बता रहे हैं?
अब मेरे पास वो लिस्ट नहीं है। किसी के ऊपर लव जिहाद है, किसी पे ट्रिपल तलाक है। अब आपने बड़ा अच्छा रूल बनाया जो ट्रिपल तलाक पे, पर triple talaq was never a religiously sanctioned practice.
हाँ जी।
Triple talaq was a bad social practice. Very good, you met the rule, no problem. But what are you doing? What is the implementation of it?
अच्छा, ट्रिपल तलाक पर कानून जो बना उसके खिलाफ, तलाक बिद्दत के खिलाफ, उस वजह से आपको लगता है कि मुसलमानों में असुरक्षा की भावना है?
Ji. No, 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 no. Listen, you are very good at twisting the argument.
नहीं
Now we can't
sir, मुझे आप एक वजह तो बताइए, आपको क्यों लगता है मुसलमानों में असुरक्षा की भावना है?
have a discussion on my book if you have come with a mindset. पढ़िए
आपने कहा मुसलमानों में बेचैनी असुरक्षा की भावना है, अभी भी है।
तो ठीक है।
एक वजह बताइए आपको ऐसा क्यों लगता है?
मैं जब उस पर डिस्कशन होगा मैं बताऊंगा।
नहीं, मैं पूछ रहा हूं आपसे, सीए की वजह से,
मैंने जितना लिखा है, आप जिसने
राम मंदिर की वजह से, ट्रिपल तलाक की वजह से, लव जिहाद,
मैं देखिए, मैं उस पर नहीं जा रहा हूं, मैं उस पर नहीं जा रहा हूं। I am not going on that. I am giving you public perceptions.
या perception के बेसिस पे आपने इतनी बड़ी स्टेटमेंट दी और फैक्ट्स कुछ नहीं है।
And you are marvelous. You are absolutely marvelous at sophistry. I'll give you high.
नहीं hamid ansari ji, मुझे एक वजह बताइए आपको क्यों लगता है मुसलमान असुरक्षित है?
I'll give you high marks. Listen, my dear fellow, my dear chap.
Sir पता है एक चीज मैं बताता हूं, आज मैं आपका इंटरव्यू करने आ रहा था तो मैंने कुछ लोगों से बात की, सुनिए ना, मैंने कुछ लोगों से बात करी।
हाँ, आपके रिसर्च, हाँ, उनका भी नाम बता दीजिए, बता दीजिए, अभी बताइए।
जी जी, मैं बता दूंगा सर, मैं आपको बता दूंगा, मैं बता दूंगा। उन्होंने बताया कि आप सर 10 साल देश के उपराष्ट्रपति रहे, सर्वपल्ली राधाकृष्णन के बाद आप दूसरे ऐसे शख्स हैं जिन्होंने लगातार दूसरा कार्यकाल राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति का, राज्यसभा के सभापति रहे, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर रहे, आप राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग के अध्यक्ष रहे, तमाम देशों में आप भारत के राजदूत से लेकर सारे रहे।
ठीक रहा, ठीक, ओके, ठीक रहा।
इतना कुछ जो है देश ने आपको दिया, लेकिन आपको अभी भी आप कहते हैं कि देश में आपका धर्म नहीं देखा आपको देखते हुए, ये सारी चीजें आपने इस देश ने इतना कुछ आपको दिया, फिर भी आपने कार्यकाल के अंतिम दिन आपने कह दिया कि देश में मुस्लिम असुरक्षित।
My dear sir, my dear sir, will you please name the person who told you this and I'll tell you why.
बताइए अगर मैंने गलत कहा है तो
आप कहिए ना, किसने कहा आपसे?
मैं बता रहा हूं आपसे। चलिए मैं आपसे सवाल पूछ रहा हूं, ये नहीं बताइए कुछ अगर गलत है तो।
ये रिसर्च आपने की,
आप देश के उपराष्ट्रपति रहे 10 साल,
इसमें आपकी मेंटेलिटी गलत है और कुछ नहीं है, उसके आगे जाने की जरूरत नहीं है।
तो ये सवाल गलत है।
मैं आपको भी नहीं कहता सही है गलत, But if you have come to do this, then you better not come here.
नहीं sir, हाँ मैं कह सकता हूँ हामिद अंसारी जी कि मैं आपकी पुस्तक का प्रचार करने नहीं, मैं तो सवाल पूछने आया था।
नहीं नहीं, आप जरूर प्रचार कीजिए।
मैं पुस्तक का प्रचार तो नहीं ना, मैं जैसे Hamid ji
मैं कब the book shall stand or fall on its own. It has been written.
नहीं, बहुत शुभकामनाएं हैं किताब के लिए, बधाई है हामिद अंसारी जी, लेकिन मेरा काम पुस्तक का प्रचार ना करना है।
It नहीं नहीं, मुझे जरूरत नहीं आपकी।
70 साल जैसा गोदी मीडिया रहा, मैं वैसा नहीं, मुझे तो सवाल पूछने पड़ेंगे सर। मैं तो सवाल पूछूंगा ना सर। आपने कहा कि मुसलमान आज सुरक्षित है
ये गोदी मीडिया तो आपने शब्द यूज किया है, मैंने तो नहीं किया है।
जी नहीं, क्योंकि वो सवाल वो पसंद होगा जो सवाल नहीं पूछ रहा है, जो किताब का प्रचार करेगा। मैं नहीं कर सकता ना हामिद अंसारी जी, मैं तो सवाल पूछूंगा।
तो मैंने एक मिनट, ना, 1 minute, 1 minute.
आपकी स्टेटमेंट्स हैं, आप मुझे एक वजह बताइए जिस वजह से आपको लगता है कि मुसलमानों में आज सुरक्षा की भावना है। जब आपको Hamid Ansari जी बोलिए सर, बोलिए।
1 minute, please let me finish. Did I invite you for this discussion?
नहीं ji जी, सवाल पूछने के लिए, क्योंकि आप उपराष्ट्रपति रहे, मैं सवाल पूछने आया हूं आपसे।
You came. Why did you come? क्यों? आप किताब को रिव्यू, आप किताब को नहीं नहीं, आप पूछिए, आप किताब को रिव्यू कीजिए।
सवाल ना पूछूं, सवाल ना पूछूं मैं आपसे सर, आप जैसा कहेंगे मैं आगे बढ़ जाऊंगा। नहीं सर, मैं पुस्तक का प्रचार नहीं करने आया, मैं सवाल पूछने आया हूं।
तो मैं कब कह रहा हूं आपसे,
आपकी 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 इस किताब में ये सारे,
मैंने आपको कब बुलाया यहाँ पे? कोई निमंत्रण भेजा? किस?
आप उखड़ क्यों रहे हैं सर सवालों से?
नहीं, आप सवाल से नहीं उखड़ रहा हूं, आपकी मेंटेलिटी से उखड़ रहा हूं।
चलिए ठीक है सर, मेरी मेंटेलिटी गलत सही, मगर मैं सवाल पूछ लेता हूं अगर आप इजाजत दें। आपने अगर कहा मुसलमानों में बेचैनी और असुरक्षा की भावना है,
तो उसमें क्या अजीब बात कही है?
एक वजह तो बताइए आपको ऐसा क्यों लगता है? आपका क्या धर्म देखा इस देश के, आप 10 साल उपराष्ट्रपति रहे, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर रहे, आप जो है राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग के अध्यक्ष रहे, यूएन में परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव रहे, आप तमाम देशों में भारत के राजदूत रहे, सब कुछ आप रहे, आखिरी दिन आपने कह दिया कि मुसलमान असुरक्षित।
इसलिए कि हैं,
अच्छा है,
समझे?
आप भी,
मैंने तो नहीं कहा कि मैं हूं।
क्योंकि आप भी मुसलमान, मतलब आप भी हैं सर।
हाँ, ठीक है, मेरा धर्म मुसलमान है, ठीक है।
कोई वजह सर आप बताना चाहे, क्योंकि मैं जानना चाहता हूं ऐसा क्यों है?
मैं आपको बहुत कुछ बता सकता हूं, उसका एक अलग डिस्कशन होगा।
सीएए की वजह से आपको लगता है?
किसके बाद?
सीएए, ट्रिपल तलाक, राम मंदिर।
देखिए, ये सब चीजें जो हैं, they stand on their own merits.
अच्छा,
I don't have to comment on it because people more knowledgeable than me have commented on it.
आप मुझे एक वजह नहीं दे सकते हैं
मैं कोई वजह नहीं दे सकता हूं।
क्योंकि है नहीं सर।
मैं एक वजह आपको, सबसे बड़ी वजह जो दे रहा हूं वो ये है कि you have a mindset.
आपने लिंचिंग का जिक्र किया सर, तो लिंचिंग का धर्म थोड़ी ना होता है सर,
हाँ, किया लिंचिंग इस मुल्क में, मुल्क, हाँ, जो लिंचिंग करता है, लॉ एंड ऑर्डर इशू है, तो आप क्या करते हैं उसके साथ?
वो तो लॉ एंड ऑर्डर इश्यू नहीं है।
कोई चोरी करता है तो आप उसके साथ क्या करते हैं? The law proceeds. कितने केसेस में लॉ हैज प्रोसीडेड? आप निकालिए आंकड़े।
अच्छा, इस वजह से इनसिक्योरिटी है, लिंचिंग की वजह से।
You naturally, because for cases which have happened which should be law and order cases, nothing is being done. I am not going into that.
तो sir नहीं, एक मिनट, एक मिनट, तो सर Hindus में इनसिक्योरिटी क्यों?
That's not the no.
लिंचिंग तो हिंदूज की भी हुई है।
मुझे नहीं मालूम क्या होती है कि नहीं होती।
नहीं सर, फिर वो फिर एक तरफा हुआ ना। फिर बंगाल में लिंचिंग, त्रिलोचन महतो, दुलाल कुमार, धर्मराज हजरा, मैं आपको 10 नाम गिना दूं।
कैसे एक तरफा हुआ? वो भी खराब, वो you are very well versed, समझे आप?
केरल में lynching. तो सर लिंचिंग का धर्म तो वो तो लॉ एंड ऑर्डर है
हाँ, तो लॉ एंड ऑर्डर पे एक्शन होता है कि नहीं होता है? You जज the government by law and order.
ji. तो धर्म देखकर थोड़ी ना सर, लिंचिंग का थोड़ी ना धर्म होता है,
तो क्या क्या देख के होता है?
क्योंकि लिंचिंग तो हिंदुओं की भी होती है सर।
वो तो वो भी गलत है।
तो हिंदू भी इनसिक्योर है मतलब, ठीक है।
मैं हो सकता है insecure, there is a lot of insecurity in the general public on certain situation, irrespective of religion.
अच्छा, irrespective of religion. तो मुसलमानों में असुरक्षा की भावना है ऐसा नहीं है,
When did I say? मैं जिस चीज पे जिस कॉन्टेक्स्ट में जिक्र कर रहा था मैंने कह दिया था उसमें।
हिंदुओं में भी असुरक्षा की भावना है लिंचिंग की वजह से,
हो सकता है ईसाइयों में है,
जिसका धर्म से कोई लेना देना नहीं है।
नहीं है, तो फिर आप
बस सर यही तो मैं आपसे, आपने कहा मुसलमान, अब आपने कहा भारतीयों में है, किस कॉन्टेक्स्ट में सर?
उस कॉन्टेक्स्ट में यस, जिस कॉन्टेक्स्ट में मैं बोल रहा था। अब आप पूरी स्पीच दें।
लिंचिंग।
Thank you.
चलिए, thank you so much sir, thank you so much, बहुत बहुत शुक्रिया, thank you.
Presenting Zee News app available on Google Play and App Store. Download it now.